और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप JEE Advanced टारगेट कर रहे हैं तो आपको सब कुछ पढ़, सेम एज सेम एज जो पुराना मैथ्स का JEE Advanced का सिलेबस था वो
क्या? अगर आप इसको फोड़ने में सक्षम रहे तो फिर आपकी आगे की राह क्या होती जाएगी?
सच है विपत्ति जब आती है कायर को दहलाती है, सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते।
विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। तो बच्चों आप लोगों को पता है कि JEE Advanced की जो डेट है वो अनाउंस हो चुकी है। जो एग्जामिनेशन डेट रहने वाला है आप लोगों का वो रहने वाला है 26 मई, यानी 2024 के अंदर जो एग्जाम है JEE Advanced का वो होगा 26 मई को। तो ब्रह्मा सर, क्या कुछ सिलेबस को लेके चेंज है, क्या कुछ परेशानियां हैं, वो प्लीज थोड़ा सा बच्चों को हम बताते हैं।
बच्चों के लिए तो 2024 का JEE Mains और एडवांस कांटों से भरी एक राह हो गई है। इसी रास्ते से चलकर आपको अपनी मंजिल तक जाना है। देखिए, JEE Mains ने अपना syllabus reduce किया, आपको थोड़ा अच्छा लगा होगा। फिजिक्स में ऐसे मोटा मोटा कोई खास चेंज नहीं हुआ, लेकिन केमिस्ट्री में मेजर चेंजेस हुए जिनसे आपको थोड़ा लगा होगा कि हाँ भाई चलो मेरा बर्डन कम हो गया।
हाँ,
लेकिन अगर आपका सफर केवल एनआईटीज तक खत्म नहीं होता है, केवल ट्रिपल आईटीज तक और जीएफआईटीज तक नहीं खत्म होना चाहता है, आप चाहते हो कि आपकी मंजिल भारत का सबसे अच्छा इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट बने, आईआईटीज बने, आईआईएससी बने, तो उसके लिए आपको JEE Advanced का एग्जाम देना पड़ेगा। और मैं आपको एक बात बता दूं, अगर आप JEE Advanced टारगेट कर रहे हैं तो आपको सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, कुछ भी नहीं छोड़ सकते हैं। JEE Advanced का जो syllabus 2023 का था वही syllabus 2024 का है, किसी तरह का कोई चेंज नहीं किया गया है।
24 में भी नहीं हुआ है। तो सर एक एक करके हम सब्जेक्ट वाइज बच्चों को बताते हैं कि कहां पे कैसी चीजें, क्या कुछ चेंज आया हुआ है। तो बच्चों सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं फिजिक्स से।
देखिए सर, अगर हम बात करें फिजिक्स का, तो फिजिक्स में देखो बच्चा क्या था पहले, अगर आप JEE Mains और JEE Advanced के syllabus को कंपेयर करो 2023 के पहले, तो क्या था भाई आपका 2023 के पहले JEE Advanced में मैग्नेटिज्म एंड मैटर नहीं आता था, आपका कम्युनिकेशन सिस्टम नहीं आता था, आपका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस नहीं आता था, वो आज भी JEE Advanced में नहीं आ रहा है, ठीक है।
हाँ,
लेकिन JEE Mains में JEE Mains में मैग्नेटिज्म एंड मैटर का कुछ हिस्सा हटा दिया गया, उधर से कम्युनिकेशन सिस्टम हटा दिया गया, तो आपको थोड़ा सा हल्का हुआ कि चलो ठीक है JEE Mains का syllabus reduced हुआ है। बट JEE Advanced में किसी भी तरह की रिलायबिलिटी आपको नहीं दी गई है। जो पुराना syllabus JEE Advanced का था वही syllabus अभी भी JEE Advanced का है। आपको सब कुछ पढ़ के जाना है अगर आप अपने आप को भारत के सबसे अच्छे इंस्टीट्यूशन में देखना चाहते हैं तो। केमिस्ट्री का कुछ चेंज बताएंगे सर?
केमिस्ट्री का बिल्कुल सर, केमिस्ट्री में जैसे JEE Mains में हमें पता है कि ब्लॉक केमिस्ट्री को किनारे कर दिया गया, वहां पे एलिमिनेट कर दिया गया, थोड़ा सा पी ब्लॉक के सेक्शन को रखा गया।
लेकिन आप अगर jee advanced का syllabus उठा के देखेंगे, जो कि आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो मैं आपको बता दूं कि उसमें एज सच कोई चेंज नहीं किया गया है। इनफैक्ट पूरी ब्लॉक केमिस्ट्री, एस ब्लॉक आपको पूरा पढ़ना ही पढ़ना है, हाइड्रोजन आपने पूरा पढ़ना ही पढ़ना है, पी ब्लॉक को पूरे डिटेल रूप से आपको पढ़ना है, और तो सरफेस केमिस्ट्री जैसे कि फिजिकल केमिस्ट्री से आउट किया गया था, लेकिन jee advanced ने उसको इंक्लूड कर लिया है, मेटलर्जी को इंक्लूड कर लिया है। तो अगर मैं बात करूं सबसे बड़ा जो उतार चढ़ाव है, जो सबसे बड़ा कंफ्यूजन आने वाला है बच्चों को, वो केमिस्ट्री को ही लेके आने वाला है।
सर मैंने देखा सॉलिड स्टेट भी है syllabus में।
बिल्कुल बिल्कुल, सॉलिड स्टेट को भी इंक्लूड किया गया। अच्छा, अब यहां पे बच्चे को सबसे बड़ी परेशानी यह है कि आखिर हम कहां पे क्या रेफर करें। एनसीईआरटी तो हमारी जो कोर्स syllabus की बुक थी वहां से तो syllabus डिलीट कर दिया गया, अब हम क्या करें? तो बच्चों मैं आप लोगों को बस यही कहूंगा, आप जहां कहीं भी पढ़ रहे हैं, भारत के जिस कोने में पढ़ रहे हैं, आपको जो शिक्षक भी पढ़ा रहे हैं आप उनके नोट्स को करिए, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली आप jee advanced के पीवाईक्यूज जो आए हुए हैं पिछले, उनको जरूर करके जाइए। ठीक है, माना एनसीईआरटी से निकाल दिया गया, कोई बात नहीं, लेकिन आप भारत के जिस भी कोने में पढ़ रहे हैं तो आपके पास एक नोट्स होगा, एक टीचर आपको पढ़ा रहे होंगे, उस नोट्स को आप पकड़िए और उसके साथ साथ आपको क्या करना है, jee advanced का पीवाईक्यूज करके जाना है, इसको आप मिस नहीं कर सकते।
मैं तो कह रहा हूं सर मार्केट में पुरानी एनसीईआरटी अवेलेबल है अभी, बिल्कुल मिल रही है, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मिल रही है, आप पुरानी एनसीईआरटी पढ़िए सर, कम क्यों पढ़ना है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ, इनफैक्ट हाँ बिल्कुल
और बहुत सारी अच्छी अच्छी रेफरेंस बुक्स हैं, आप उनके थ्रू पढ़ाई करिए, अपनी तैयारी को बहुत शानदार रखिए, सब कुछ पढ़ के जाइए।
बिल्कुल
2023 की नई एनसीईआरटी पे डिपेंडेंट मत रहिए।
नहीं होना है, बिल्कुल नहीं होना है।
अगर आप वहां रह रहे हैं तो आप अपने सिलेक्शन से दूर हो रहे हैं भाई साहब, ये बात समझ लीजिएगा।
इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की जहां तक मैटर कंसर्न है, मैं आपको एक बुक रेफर कर दूं, उस बुक के अंदर अगर आप चाहेंगे तो आपको बहुत सारा अच्छा कंटेंट मिल जाएगा। जेडी एक बुक आती है इनऑर्गेनिक के अंदर, उसको आप चाहें तो उसको रेफर कर लीजिए, उससे आप अपना पूरा ब्लॉक केमिस्ट्री बहुत अच्छे से उसके अंदर दिया गया है, तो आप पूरा ब्लॉक केमिस्ट्री ऑथेंटिकेटेड मैनर में कन्वर्ट कर लेंगे, मतलब पूरी तरीके से कवर भी कर लेंगे उसको। Moving to the maths, maths के बारे में सर क्या?
Sir same as same as जो पुराना मैथ्स का jee advanced का syllabus था वही मैथ्स का अभी भी syllabus है, उसमें कुछ भी चेंज नहीं किया गया है। और जब बात आती है मैथमेटिक्स की और उसमें बात आती है jee advanced की, तो भाई आप सबको पता है jee advanced मैथमेटिक्स का syllabus और jee advanced मैथमेटिक्स का पेपर बहुत शानदार, बहुत स्टैंडर्ड होता है। तो अगर आप अच्छी प्रैक्टिस करना चाहते हैं, ढंग से पढ़ना चाहते हैं, तो आपको सब कुछ बहुत अच्छे से कवर करके जाना है। स्पेसिफिकली आप कोऑर्डिनेट की बात कर लीजिए, स्पेसिफिकली आप डिफरेंशियल कैलकुलस, इंटीग्रल कैलकुलस की बात कर लीजिए, ट्रिग्नोमेट्रीज की बात कर लीजिए, आपको सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ के कवर करके जाना पड़ेगा, तभी आप jee advanced में अच्छा कर पाएंगे। और अगर आप jee advanced में अच्छा करना चाहते हैं तो आप यहां से अपनी तैयारी को हर हाल में जनवरी वाले अटेम्प्ट के लिए माइंड अप करिए।
बिल्कुल।
जनवरी वाले अटेम्प्ट में अगर आपकी तैयारी पूरी होगी तभी आप अपने मई वाले अटेम्प्ट jee advanced का जो 26 तारीख को पेपर होना है उसको आप ढंग से कर पाएंगे। अदरवाइज अगर पहला अटेम्प्ट इधर खराब हो गया, आप 96 97 परसेंटाइल नहीं ले आ पाए जनवरी में, फिर आपको लगेगा कि चलो भैया अप्रैल वाले अटेम्प्ट में मेंस में ट्राई करते हैं, और फिर आपके पास बिल्कुल समय नहीं बचेगा कि आप jee advanced के लिए स्पेसिफिकली ओरिएंट होकर तैयारी करें।
अच्छा सर, इसमें एक और प्रॉब्लम है। अभी काफी सारे बच्चे ट्वेल्थ हैं, ट्वेल्थ में हैं। अब उनको क्या है कि अगर वो जनवरी अटेम्प्ट अच्छा कर लेते हैं तो आपको पता है फरवरी के सामने आपके सामने बोर्ड्स पड़ा, और अगर फरवरी के बोर्ड एग्जाम के बाद आप जैसे ही निकलते हैं मार्च या अप्रैल आई थिंक सेकंड अटेम्प्ट आ जाएगा आपका जेईई मेन का, और उसके तुरंत बाद आ जाएगा मई के अंदर आपका आ, कहा जाता है JEE advance.
बोर्ड एग्जाम्स आ जाएगा। यस, हाँ हाँ, Advance
तो कहीं ना कहीं आपको अपना पूरा फोकस, पूरा टारगेट, पूरा ओरिएंटेशन कहां रखना है, जेईई मेन जनवरी अटेम्प्ट पे।
जनवरी अटेम्प्ट। यस सर,
अगर आप इसको फोड़ने में सक्षम रहे तो फिर आपकी आगे की राह क्या होती जाएगी, बहुत आसान होती जाएगी। तो अभी भी बहुत आपके पास एक अच्छा खासा समय है जिसमें आप अपनी तैयारी को एक नया आयाम दे सकते हैं। अभी से लड़ना बहुत जरूरी है, अभी से जागना बहुत जरूरी है और अग्रेसिवली वर्क करना बहुत ज्यादा जरूरी है।
इसी अग्रेसिव वर्क में हम सपोर्ट भी कर रहे हैं आपका। हमारा एक श्योर सिलेक्शन क्रैश कोर्स है, आप चाहें तो वहां इनरोल कर सकते हैं। हम आपको अश्योर करते हैं कि हम आपका जनवरी अटेम्प्ट बहुत शानदार निकाल देंगे।
अच्छा, कई बच्चों को ऐसा होता है कि सर एकदम मध्य राह में हमें कोई साथ मिल जाए, हमें कोई मतलब ऐसा मेंटोर, मेंटोर तो ठीक है कि सर हमें आप रास्ता बताओ, हम करने के लिए तैयार हैं, हम करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं सर, बस हमें रास्ता चाहिए, हमें वो लोग चाहिए जो हमारे डाउट्स, हमारी सारी चीजों को एड्रेस कर सके, हमें एग्जैक्टली बता सके कि क्या पढ़ना है क्या छोड़ना है। तो उसी के लिए मैं अगर बात करूं तो श्योर सिलेक्शन बैच के अंदर सारे टीचर्स आपके ऐसे हैं जहां पे आप अपनी प्रॉब्लम को बाकायदा रख सकते हैं और आप उनकी उंगली पकड़ के अपनी राहों को आसान बना सकते हैं। तो ये उन बच्चों के लिए स्टेटमेंट है जो अभी भी परेशान है कि सर हमें साथ मिल जाए ना तो हम कर जाएंगे बस।
अच्छा, बहुत सारे बच्चों का ये डाउट है सर कि क्या इस बार जेईई मेंस का एग्जाम देने के लिए हमको 75% का क्राइटेरिया चाहिए?
हाँ हाँ, ये बहुत सारे बच्चों का, मुझे भी मतलब काफी सारे बच्चों के मैसेज रिसीव हुए इस बात पे कि ये बच्चे काफी परेशान हैं। तो बच्चों उसके लिए आपको परेशान नहीं होना है। ब्रह्मा सर,
इसका हम आपको बहुत ही जल्दी एक डिटेल्ड वीडियो देंगे जो updated syllabus, updated content, updated exam के रिगार्डिंग होगा।
अच्छा इंपॉर्टेंट चीज, आप भारत के किसी भी कोने में, आप आंध्र प्रदेश के हैं, आप उड़ीसा के हैं, आप उत्तर प्रदेश के हैं, बिहार के हैं, पूरा क्राइटेरिया हम आपको अच्छे से समझाएंगे, आप टेंशन मत लीजिए, आपको बिल्कुल निश्चिंत रहना है। बस आपको करना क्या है, आप भी से अपने प्रिपरेशन को लेकर बहुत ज्यादा अग्रेसिव हो जाना है।
ठीक है, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।